तो ये टीवी स्क्रीन नहीं है ये दिवार पे चल रहा था लेकिन मैंने यहाँ पर एक पेपर का यूज किया है प्रजेक्टर स्क्रीन घर पे बनाई है वीडियो में आपको बताता हूँ कैसे प्रजेक्टर स्क्रीन के बारे में आपको बताऊंगा मैंने इस पेपर को यूज किया कितना फर्क हमें नजर आता है प्रजेक्टर को जब हम दिवार पे प्रजेक्टर करते है या इस पेपर पे करते है और घर पे क्या हम प्रजेक्टर स्क्रीन बना सकते है हटाता हूँ, यहाँ पे मैंने जो यूज किया है एक notice board का use किया है क्योंकि मेरे पड़ावा था, आपके बास अगर इस तरह का board नहीं है, कोई फरक नहीं पड़ता आप एक cardboard का इस्तवाल कर सकते हो आप इसे दिवार पे भी लगा सकते हो अगर आपकी dark wall है तो वहाँ पे इस तरह का paper काम करेगा यह paper thick है काफी, यानि कि मोटा paper है और dimensions की बात बताता हूँ, यह paper मैंने कितना काटा हुआ है किसे साब से काटा हुआ है dimension जो है, तकरीबन ऊपर का इस्सा है, वो 90 cm है और जो side का हिस्सा है, वो तकरीबन 65 cm के आसपस है तो उपर की तरफ 90 cm, side में जो है, लंबाई जो है, वो 65 cm तो यहाँ पे मैंने जो paper का इस्तेमाल किया paper मेरे पास पड़ा हुआ था गर में paper पे बहुत सारे wrinkles पड़े में, निशान पड़े में लेकिन वो भी देखेंगे कि आयन wrinkles से भी फरक पड़ता है तो एक तरफ से glossy है और एक तरफ से जो है बिलकुल off white है, white color का paper है, चलिए पहले इसको जमीन पर रखता हूँ, असानी से आपको दिखा सकूँ ताकी और test करते है, lights on है room की, projector मैंने जमीन पर रख दिया है, सामने notice board पर मैंने ये paper लगा दिया है, ये banner वाला paper है, flex वाला, तो glossy side जो है, वो इस समय जो है मैंने सामने लगा रखी है, और paper पर काफी सारा निशान भी है, जैसे आपने देखा था, अब हम देखेंगे कि projector पर clarity कैसे आती है, अब projector की clarity देखने के लिए, हमें rooms की lights off करनी होगी, दुबएर का समय है, खिड़की से थोड़ी बहुत lights आ रही है, तो मैंने curtain लगा रखा है, लेकिन थोड़ी बहुत lights में इतना फरक मैंने, जो glossy वाला side है, उसे लगा रखा है, अब आप यहाँ पर इसकी clarity देख सकते हैं, और अभी दिवार पर भी देखेंगे, क्या दिवार से बहतर clarity यहां मिल रही है, यह नहीं मिल रही है, तो यह तो हो गया glossy side पर कि किस तरह की clarity मिल रही है, अब glossy side पर problem ही होती है, glossy side पर light की चमक बहुत जादा आती है, तो इसको अगर मैं हटाता हूँ और normal notice board जो green color का है, उस पर अगर आप clarity देखें तो वहाँ पर colors डल पड़ जाते हैं, लेकिन वहीं पर अगर मैं को हटा दिया है, और back वाली side जो off white थी, बिल्कुल ही, बिल्कुल एकदम से matte जैसी, जिस पर कोई भी shine नहीं है, वो side paper का मैंने लगा दिया है, और मज़ी की बात यह है, इस side में जो है, जादा हमको brightness, जादा clarity देखने को मिल रही है, तो simple सी बात है, यह अपनी personal राय बता रहा हूँ आपको, कि यहाँ पे, क्योंकि मैं बहुत सारे projector के reviews कर चुका हूँ, आप घर में projector screen बनाना जाते हैं, तो आप इस तरह का white paper यूज़ कर सकते हैं, या बने बनाए canvas आते हैं, आप उनको ले सकते हैं, 7-800 रुपर में बहुत बढ़िया आ जाते हैं, अपने हिसाब से, अपने requirement के हिसाब से, जो भी size आपके room का है, उस आप से, आप से customize कर सकते हैं, अभी यह वीडियो दिवार पे चल रहा है, दिवार इसकी clarity इसलिए अच्छी आ रही क्योंकि मेरी दिवार cream color की है, और अब यह white color की है, जो मैंने paper notice board पे लगा है, उस पे चल रहा है वीडियो, जादा फरक अगर मैं आपको बताओ, आपको शायद camera में नजर ना आए, लेकिन मैंने जो notice किया है, white पे इस projector की clarity जो है, जादा ना ही करें तो अच्छा है, क्योंकि glossy वाली side पे थोड़ी बहुत light की चमाक आ जाती है, और आपको adjust तो करना पड़ेगा screen को, यहाँ पे तो मैं आपको एक तरह का demo दे रहा हूँ, तो इसलिए आपको मैंने यहाँ एक basic side दे दिया है, तो जो off-white वाला side है, वहाँ पे कुछ और amazing चीज़ों के साथ में BR Tech Films में विलेंगे अगले वीडियो में यह वीडियो को like करना मत भोलना